हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए एक न्यू इन्फॉर्मेशन लेके आ रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के लिए। आप सभी लोगों के लिए डीवीसी में एक नया रिक्रूटमेंट आउट हुआ है। डीवीसी यानी कि दामोदर वैली कंपनी, ऐसे करके कुछ फुल फॉर्म है। तो इसमें आपकी कॉपरेशन सॉरी तो इसमें आपकी बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट आया है, नया रिक्रूटमेंट है 2022 का। चलो मैं डिटेल में बताता हूँ। देखो पहले मैं बता देता हूँ कौन कौन इसमें एलिजिबल है, जिससे कि आपका बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना हो और आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाए जिसके लिए इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो देखो बीई बी टेक कर रखी है तो आप इसमें एलिजिबल हो, और ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी की पोस्ट पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और आपकी सिविल और एक दो ब्रांच और है, ईसी वगैरह, ये सब इसमें एलिजिबल है, ठीक है। तो इन सभी ब्रांचेज वाले स्टूडेंट अगर आपने कर रखी है बीटेक तो आप एलिजिबल हो। और एक और बात, अगर आपने गेट 2022 में रीजनेबल गेट स्कोर है आपका, क्योंकि गेट 2022 के बेसिस पे ही आपका ये सिलेक्शन होने वाला है। देखो जो भी ये बोल रहे थे कि भाई पीएसयू अब रिक्रूटमेंट नहीं कर रहे हैं, प्राइवेटाइज होने लग गए, तो देखो अभी तक मैंने आपको तीन चार पीएसयू का on the basis of GATE ही बता दिया है। लगभग 300-400 वैकेंसीज तो मैंने अब तक बता ही दी हैं। और पर्टिकुलर अगर मैं मैकेनिकल की भी बात करूँ तो मैकेनिकल में भी मैंने अच्छी खासी वैकेंसीज अभी आपको बता दी है पीएसयूज में, तीन चार वैकेंसी, तीन चार पीएसयूज में, ठीक है। तो दो सौ ढाई सौ तो अप्रोक्स मैकेनिकल के लिए ही अलग से पीएसयू हो जाती है। तो काफ़ी रिक्रूटमेंट निकल रहा है। एक बार अगर आप गेट क्वालिफाई करोगे तो आपके लिए बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं। इस बार वैसे भी पीएसयू बहुत ज़्यादा रिक्रूट कर रही है आप सभी लोगों को, ठीक है। तो अभी मैं आपको पूरा बताता हूँ, चलो ठीक है। और आपकी जो सैलरी होने वाली है अस्सी हज़ार से प्लस ही होने वाली है, क्योंकि पीएसयू है और गेट के बेसिस पे होता है तो आपको अच्छा खासा पैकेज मिल जाता है, उसकी टेंशन नहीं लेनी है। चलो मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन जो आउट हुआ है। अभी देखो आपको एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं my dear friend, my dear students. अभी आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म होंगे वो 6 अप्रैल से लाइव हो जाएंगे। तो उसके दौरान मैं एक आपको नोटिफिकेशन के जरिए या किसी के जरिए आपको पिंग कर दूंगा, जिससे कि आपको पता चल सके कि आपके एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं। चलो मैं डिटेल में बताता हूँ। देखो ध्यान से देखना, चाहे आपके गेट में थोड़े से कम मार्क्स है फिर भी आप ध्यान से देखना, क्योंकि गेट में आपका टॉप नहीं मानना है, टॉपर्स के लिए नहीं है ये। अगर आपका रीजनेबल गेट स्कोर है फिर भी आप इसमें एलिजिबल हो। मैं आपको बताता हूँ देखो कैसे क्या है। तो चलो अभी मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। उससे पहले दोस्तों अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार। आप सभी लोगों के लिए बेहतरीन हर इन्फॉर्मेशन इसी चैनल पर प्रोवाइड कर दी जाती है, चाहे छोटी हो बड़ी हो कुछ भी हो। और टेलीग्राम की लिंक है डिस्क्रिप्शन में, उसे भी जाके ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे टाइमली और नोटिफिकेशन मिलते रहें, जिससे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। ये बहुत ज़रूरी है आप सभी लोगों के लिए, ठीक है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ अब जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको, ठीक है। तो उसकी भी टेंशन नहीं लेनी है। तो दोस्तों ये है आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दामोदर वैली की तरफ से, मैं दिखा देता हूँ आपको, दामोदर वैली कॉर्पोरेशन, ठीक है। ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन और गेट 2022 के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। और देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पूरी क्लियरली मेंशन है, mechanical, electrical, civil, CS and IT, इन सभी लोगों के लिए जीईटी की पोस्ट पे आपका रिक्रूटमेंट आउट हुआ है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा थोड़ा मेन मेन पॉइंट बता देता हूँ। ये आपकी कोलकाता में सिचुएटेड, ठीक है, लेकिन आपका जो सब इंटरव्यू प्रोसेस वगैरह जो होनी है वो सब बाद में डिटेल्ड नोटिफिकेशन में जारी होगी। अभी एक शॉर्ट नोटिफिकेशन के जरिए बताया इन्होंने कि हमारे यहाँ वैकेंसीज खाली हैं और छः अप्रैल से हमारे जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लाइव हो जाएंगे। तो जो कोई भी इंटरेस्टेड हो ध्यान से रखना, तैयार रहना, और इसके लिए इन्होंने बता दिया इसमें, ठीक है। तो चलो मैं बता देता हूँ, जितना इन्होंने बताया उतना मैं आपको बता देता हूँ।
देखो भाई साहब, अगर आपने गेट मैकेनिकल में पेपर दिया और मैकेनिकल की आपके पास डिग्री है तो देखो जीईटी मैकेनिकल में आपको जो वैकेंसीज हैं वो 22 वैकेंसीज हैं और आपके चार साल की बीटेक की डिग्री होनी चाहिए, पैंसठ परसेंट होने चाहिए अगर आप ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस में हो, और एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो साठ परसेंट होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा ही आपका इलेक्ट्रिकल के लिए, ऐसा ही सिविल के लिए, ऐसा सी एस एंड आई टी के लिए। आपकी इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की वैकेंसीज दोनों की सेम है, बाईस बाईस वैकेंसीज हैं। सिविल के लिए पाँच वैकेंसीज हैं और सी एस एंड आई टी के लिए पाँच वैकेंसीज हैं, ठीक है। और आपकी जो अनरिजर्व्ड लोगों के लिए 29 ईयर आपकी मैक्सिमम एज लिमिट है, उससे ज़्यादा आपकी अगर एज लिमिट होगी तो भाई साहब आप एलिजिबल नहीं हो। उनतीस साल के लिए है तो काफ़ी अच्छी एज लिमिट इन्होंने रख रखी है, ठीक है। और देखो जी ई टी इलेक्ट्रिकल दो वैकेंसी इसमें अलग से पी डब्ल्यू डी के लिए इन्होंने मेंशन कर दी है। देखो ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है, छः तारीख को इनके करियर सेक्शन में डीवीसी की साइट में वो पूरा क्लियरली मेंशन कर देंगे और और क्या क्या रिक्वायरमेंट है इनकी। इन्होंने और कुछ लिख नहीं रखा है, बस इन्होंने ये लिख रखा है यहाँ पे कि candidate should have valid GATE score in the relevant discipline eligible in the next state. और नेक्स्ट स्टेज अभी बताया नहीं है कि नेक्स्ट स्टेज क्या होने वाला है। डेफिनेटली इनका इंटरव्यू प्रोसेस ही होगा नेक्स्ट स्टेप, तो उसका भी अभी इन्होंने कुछ भी जिक्र नहीं किया, वो शायद फुल नोटिफिकेशन में ही बताएंगे कि क्या होने वाला है। स्टे ट्यून्ड रहो इसी चैनल पे, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा कि जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी। अभी तक इन्होंने आपके लिए बस वैकेंसीज का कॉल किया है कि आपकी वैकेंसीज हैं दामोदर वैली कॉर्पोरेशन में, ठीक है। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। देखो भाई मैं हर बार बता रहा हूँ, गेट एक ऐसा एग्जाम है जिसके थ्रू अगर आपके विद इन 500 या विद इन 600 रैंक है तो आपको पीएसयू तो डेफिनेटली मिलेगी, और अगर आप हज़ार के अंदर हो तो आपको आईआईटी से एमटेक मिल जाएगी, उसमें भी काफ़ी काफ़ी अच्छा आपका पैकेज मिलता है। और वैसे भी मैकेनिकल से डे बाई डे आपके कम होते ही जा रहे हैं। ये देखो मैकेनिकल के हिसाब से बता रहा हूँ मैं, और भी ब्रांचेज में यही है। देखो अब मैकेनिकल का देखो क्या बताता हूँ, इस बार केवल नाइन्टी थाउजेंड स्टूडेंट्स ने पेपर भरा था गेट का, ठीक है। तो और इस बार अगली बार देखना अस्सी हज़ार ही रह जाएंगे, क्योंकि बहुत कम सप्लाई हो रही है मैकेनिकल इंजीनियर्स की। Mostly C S and I T बच्चे प्रेफर करते हैं क्योंकि जल्दी जॉब लग जाती है, जैसे आप सभी लोगों को पता ही होगा क्या हाल हो रहा है मैकेनिकल का। ऐसे ही रिस्पेक्टिव ब्रांच, और आप इलेक्ट्रिकल को ले लो, सिविल को ले लो, वहाँ पे भी यही हाल है सिविल के लिए। लेकिन स्टेट में वैकेंसीज अच्छी खासी निकलती हैं। जैसे अब मैं रोज़ नोटिफिकेशन ला रहा हूँ तो आपको पता चल रहा होगा कितनी ज़्यादा वैकेंसीज निकलती हैं। बहुत सारी वैकेंसीज बहुत लोगों को पता ही नहीं होती थी, ठीक है। हो सकता है इसके लिए कंपटीशन भी बढ़ जाता है, क्योंकि हम सब आपको लोगों को बताते रहते हैं तो बहुत सारी वैकेंसीज इस जगह से कंपटीशन बढ़ जाता है। लेकिन जो भी है, ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और अपने दोस्तों के साथ यार शेयर करा करो, जिससे कि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे यार। इतना तो कर ही सकते हो यार कि अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, क्योंकि आप लोगों के एक ही प्लेटफॉर्म पर सब, जैसे कि एक साइट बना रखी हो उसी बेसिस पे आपको बताते रहते हैं। टेलीग्राम का लिंक ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर भी आप लोगों के लिए हर इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है, ठीक है। चलो आई थिंक कर ही लोगे आप, अच्छे बच्चे हो, <laughs> अच्छे एस्पिरेंट हो, ठीक है। भाई बंधु जितने भी हैं सब कर लेना, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों जहाँ भी रहो पढ़ाई करते रहो और बस पढ़ाई करते रहो, और तो कुछ कर ही नहीं सकते, ठीक है।